नए ब्लॉग वीडियो में आपका स्वागत है आज हम आपको दिखा रहे है हरीद्वार का ताजा दिरिश हर द्वार में हरकी पौरी में जिस परकार देखिए सर्धालू आयह हुए हैं गंगाय सनान करने के लिए आप जांते हैं हैं धर्म की द्रिश्टि से हरकी पौरी लि लगया जा रहा है मेला पुरुस्तवी एक साथ कोई शीडी पर बैट करके तो कोई पानी में खुस करके इस परकार आस्था की दुपकी लिया जा रहा है एशिनान कर रहे हैं सालों भर धन्नक ही परता है इस जगा खास करके इस से वगल जाईए तो वहां जैसा मोसम वैसा ता गंगा इसनान करने के लिए गंगा इसनान करने के बाद यहां जो गंगामा का मंदिर बनाया गया है उसमें सभी जल चरहते हैं परशाच चरहते हैं पुस्प अरपन करते हैं और जो गंगा घाठ है उहां भी पूजा किया जाता है उसके बाद देखिए सभी दान कुन करते हैं अपने अपने समान को वेवस्थित करते हैं तब घर जाते हैं इस परकार का अनबरत आगमन प्रस्थान होता रहता है सरधालू आते जाते हैं एशनान करके जाते हैं फिर आते हैं जाते हैं इस परकार का महावल यहां रहता है और प्रति एक दिन ऐसा ना जा रहा देखने को मिलता रहता है आप इस वीडियो में देख रहे हैं किस परकार देखिए जल का अर्ग दिया जा रहा है भगवान सुड को गंगा का जल अर्ग के रुप में दिखाया जा रहा है आप देख लिजिए सरधालू रंग बिरंगे परिधानों में आस्था की डूपकी लगा रहे हैं और मनमोह के दिरिस्ट है देखते ही बनता है दिरिस्ट किस परकार सभी खुशी नुमा खुश में परशंता पुरवत आस्था की डूपकी ले रहे हैं खुश नुमा माहूल है मदमस्त माहूल है आप देखिए यहां परतियक उम्र का सरधालू आपको दिखाये देगा चाहे वह महिला हो पुरूश हो बच्चे हो सभी परकार के सरधालू यहां आते रहते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं इस गंगा की कल-कल करती जलधारा में देखिए महिला पुरूश भी एक साथ पनी में घुश करके मागंगा की उपासना और आस्ता की डुपकी ले रहे ह वोई आ रहे हैं जा रहे हैं देखिए किस परकार यहां जो एस्टिल का बैरी कोडिंग है उसके अंदर ही एसनान करने के लिए कहा गया है क्योंकि उसे बाहर जाने पर कोई अन्होनी हो सकता है इसलिए जो बैरी कोडिंग है उसी के अंदर एसनान करना चाहिए और यहां पूरी हरिद्वार का तीर्थ गंगा इसनान का